हूँ मैंने जो कार्ड जो जनरेट किया है, जो मुझे आने वाला है, वो यहाँ पे सी डिटेल्स पे मैं क्लिक करूंगा और यहाँ पे मुझे दिख रहा है, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे आरबीएल बैंक की तरफ से मुझे सुपर कार्ड जो जनरेट हो गया है। यहाँ पे ये मेरा नाम है और इसका एक्सपायरी डेट है। वेलकम एक और शानदार वीडियो में दोस्तों, और आज की वीडियो बहुत ही पावरफुल है और बहुत ही अच्छा टाइम है आपके लिए। एक बार आप याद करके देखिए, आप जब भी किसी से बैंक से लोन लिया होगा या कभी भी लिए थे, या आपने सुना भी होगा, जिस दिन वो कंपनी आपके बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफर करती है ना, उस दिन से इंटरेस्ट उसका स्टार्ट हो जाता है। और यहाँ पे Bajaj Finance की तरफ से बहुत ही शानदार मौका है। अगर आप Bajaj Finance का कार्ड अगर बनवा लेते हैं तो कार्ड जो फिजिकल कार्ड जो आपके घर पे आएगा, उस कार्ड से अगर आप किसी भी एटीएम से पैसे विड्रॉल करते हैं, मतलब पैसे निकालते हैं, तो भी आपको 50 दिन तक उस पैसे के ऊपर में एक परसेंट का भी चार्ज नहीं लगेगा। इस कार्ड में मुझे एक चीज कमी लगी, वो शायद आपके लिए बहुत बड़ी भी बात हो सकती है और कुछ लोगों के लिए ये बड़ी बात नहीं है। तो इस वीडियो को आप एंड तक देख लीजिए, उसके बाद आप कार्ड को अप्लाई कीजिएगा कि ये कार्ड आपके लिए फुलफिल है या नहीं है। इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं कि आप बजाज कंपनी से फिजिकल कार्ड अपने घर पे कैसे मंगवा सकते हैं, वो भी मोबाइल से। सब कुछ आपको लाइव अपने मोबाइल की स्क्रीन पे दिखाऊंगा। अगर आप शेयर मार्केट में इंटरेस्टेड हैं, अगर आपके पास Demat Account नहीं है, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक वीडियो का लिंक मिलेगा जिससे आप Zerodha में Demat Account ओपन कर सकते हैं। और अभी बहुत ही अच्छा टाइम है दोस्तों, अगर आप कुछ पैसे इन्वेस्ट करते हैं तो your futures is better than now, अभी से अच्छा होगा। वेल, चलता हूं मोबाइल की स्क्रीन पे, वहां पे आपको बताता हूं कि इस कार्ड को हम अपने घर पे मंगाने की पूरी प्रोसेस क्या है। वेल, फाइनली मैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे आ गया हूं। आप देख पा रहे हो बजाज एप्लीकेशन के अंदर में मैं लॉगिन हो रहा हूं। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं, आपके पास एक बजाज के अकाउंट होना चाहिए। अगर आपके पास बजाज के अकाउंट नहीं है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा, विद इन फाइव मिनट्स में आप बजाज के अकाउंट ओपन कर सकते हैं अपने मोबाइल से। साथ में आपको चालीस हज़ार रुपये का अप्रूवल इंस्टेंट अमाउंट मिलेगा, जिसे आप ऑफलाइन ऑनलाइन कहीं भी नो कॉस्ट ईएमआई में कोई भी प्रोडक्ट को आप खरीद सकते हैं। और लेकिन उसे आप तो ना पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं उस कार्ड से, ना ही उस कार्ड से आप पैसे विड्रॉल कर सकते हैं। लेकिन इस वीडियो में जो अब मैं आपको बताने वाला हूं, इस कार्ड से आप शॉपिंग तो कर ही सकते हैं, साथ में आप किसी भी एटीएम से पैसे भी विड्रॉल कर सकते हो। दोस्तों फाइनली मैं लॉगिन हो गया हूं। इसके आगे का स्टेप बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो स्किप मत कीजिएगा, बिल्कुल आप ध्यान से देखिएगा। आप जब अपने मोबाइल के स्क्रीन को जब आप ऊपर लेके जाएंगे तो आपके सामने एक ऐसे पॉपअप दिखेगा। अब मैं आपको बता देता हूं, मैंने जो कार्ड जो जनरेट किया है, जो मुझे आने वाला है, वो यहाँ पे सी डिटेल्स पे मैं क्लिक करूंगा और यहाँ पे मुझे दिख रहा है, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे आरबीएल बैंक की तरफ से मुझे सुपर कार्ड जो जनरेट हो गया है। यहाँ पे ये मेरा नाम है और इसका एक्सपायरी डेट है। अगर मैं बात करूँ इसकी एडिशनल बेनिफिट की, तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो, जब आप पैसे विड्रॉल करोगे तो 50 डेज तक आपके उस पैसे पे यानी कि उस अमाउंट पे कोई भी इंटरेस्ट चार्ज जनरेट नहीं होगा। आपको रिमेंबर अगेन कि आप किसी भी बैंक से अगर आप लोन लेते हो और जिस दिन वो बैंक आपके अकाउंट में पैसे ट्रांसफर करता है उसी दिन से इंटरेस्ट रेट स्टार्ट हो जाते हैं। लेकिन यहाँ पे 50 दिन के अंदर में अगर आप पेमेंट को वापस करते हो तो किसी तरह से कोई भी इंटरेस्ट यहाँ पे लगने वाला नहीं है। साथ में यहाँ पे और भी बहुत कुछ आप यहाँ पे पढ़ सकते हो। तो फाइनली आपने देख लिया यहाँ पे मेरा कार्ड कुछ इस तरह से दिख रहा है। अब आपको क्या करना है, तो आपको यहाँ पे जो ऑफर यहाँ पे दिख रहा है अवेल ऑफर पे यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक करना है। अब जैसे ही ओके पे क्लिक करेंगे एक नया ब्राउजर पेज आपके सामने आएगा। अब इस पेज पे आपको जो है अपना मोबाइल नंबर इंटर करना है। आप यहाँ पे देख पा रहे हो कुछ चीज़ें यहाँ पे भी लिख के आ गया है 2000 यहाँ पर रिवॉर्ड जो है पॉइंट्स यहाँ पे आपको मिलेंगे अगर इस अकाउंट को अगर आप कंप्लीट करते हैं। यहाँ पे जो है आप अपना मोबाइल नंबर को यहाँ पे इंटर करना है। Please enter your 10 digit mobile number. ध्यान में रहे जो आपने अकाउंट बनाया था वही नंबर यहाँ पे आप टाइप करें। तो जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ कुछ प्रोसेस, यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर डाल लोगे, उसके बाद यहाँ पे सेंड पे क्लिक कर देना। सेंड पे जैसे क्लिक करोगे इसी नंबर पे एक ओटीपी आएगा, राइट। जैसे कि यहाँ पे आगे आप देख पा रहे हो। अब यहाँ पे ओटीपी आपको फिल करना है। ओटीपी को फिर से आपको यहाँ पे सेंड पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप सेंड पे क्लिक करेंगे आपके सामने कंग्रेचुलेशन करके आ जाएगा और आपको यहाँ पे जो पॉपअप जो एक मैसेज आएगा उसके बाद आपको आपको पेन नंबर जो अपना डालना होगा, वो पेन का नाम नंबर आप डालेंगे तो यहाँ पे 99% तो यहाँ पे कंफर्म होता है कोड नंबर डालते ही। उसके बाद आज अगर आप सुबह वर्किंग डेज में हो तो आज नहीं तो एक दिन के बाद आपको Bajaj Finance के कस्टमर केयर से आपको कॉल आएंगे और सारे डिटेल्स वहां पे आप पूछ सकते हो। वो लोग आपको समझा भी देंगे किस तरह से कुछ और डाउट बचता है तो आप उनसे पूछ सकते हो, सारे बात आपको बता देंगे। अब आप सोच रहे होंगे ये कार्ड क्या यार, ये कार्ड क्या एनुअल कोई फी लेता है, क्या ये लाइफ टाइम फ्री है या इसका कोई चार्ज है? नहीं कि जब प्रिंट होकर फिजिकल कार्ड बाय पोस्ट जब रन करता है आपके घर के लिए तब से लेकर के यानी कि एक साल यानी कि 12 महीने तक ये कार्ड की कोई भी सर्विस चार्ज नहीं रहता है। अगर आप चाहते हो कि नेक्स्ट ईयर में भी इसका कोई भी सर्विस चार्ज ना रहे, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई भी इसका हमें फी ना देना पड़े, इसके लिए क्या होगा आपको 25,000 से लेकर यानी कि 50,000 तक, ये डिपेंड करता है कि आपके जो कार्ड जो मिल रहा है उसकी अप्रूवल कितना अमाउंट है, ठीक है। अगर छोटा अमाउंट है तो 25,000 से लेकर अगर बड़ा अमाउंट है तो 50,000 रुपए तक अगर एक साल में अगर आप अगर आप परचेस बाय करते हैं, कोई भी प्रोडक्ट आप करते हो तो फिर वो साल वो फ्री हो जाती है। मतलब आपको क्या है चार्ज कैसे देना है, अगर आप बिल्कुल कोई भी सर्विस आप नहीं लेते हैं, मतलब आप कार्ड आपने ले लिया है एक साल तक बिल्कुल ये फ्री है, सेकेंड ईयर जब ये आप एंटर होगा उसी टाइम में आपको 25,000 से लेकर के या तो 50,000 का कुछ तो पेमेंट इसका इन्वेस्ट करके आप कोई प्रोडक्ट आपको बाय करना है, राइट। तो अगर आप वो बिल्कुल नहीं करते हैं तो फिर क्या होगा, इसका ट्रिपल नाइन यानी नाइन हंड्रेड नाइनटी नाइन रुपीज का इसका जो एनुअल जो पेमेंट वो बन जाएगा, वो कार्ड के ऊपर में ये पेमेंट जनरेट होगा। लेकिन अगर आपको लाइफ टाइम तक फ्री लेना है तो एक साल तक तो फ्री है ही है, दूसरे साल, तीसरे साल, जब भी एक साल जब इसका नया स्टार्ट होता है उसी साल में आपके अमाउंट के हिसाब से देखते हुए आपको जो है कुछ ना कुछ इसका ईएमआई पे लेना ही पड़ेगा। उससे क्या होगा, आप ईएमआई पे लोगे तो इस चार्ज की उससे कोई कनेक्शन नहीं है, आप ईएमआई फुलफिल कर दो बस, इनफ, खत्म। लेकिन पेमेंट तब देना पड़ेगा जब इस कार्ड का आप यूज ही नहीं करोगे। अगर ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, अपने फैमिली मेंबर में भी आप शेयर कर दीजिएगा, बताइएगा, बिकॉज ये अच्छा चांस है। आप जो है इस तरह के कार्ड बहुत ही मुश्किल से लोगों को पहले मिलता था, लेकिन अभी बहुत ही ईजी मिल रहा है। मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए thanks for watching and take care.